नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम मार्च 2023 के टॉप 50 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन को विथ डिटेल डिस्क्रिप्शन के साथ हम डिस्कस करेंगे। तो आज का यह वीडियो होने वाला है मोस्ट इम्पोर्टेंट अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इसी के साथ करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर है बी रश्मि शुक्ला। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। एसएसबी इसका फुल फॉर्म होता है सशस्त्र सीमा बल। इसकी स्थापना हुई थी 20 दिसंबर 1963 में और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वियतनाम के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ए वान थुओंग। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। वियतनाम की राजधानी है हनोई और वियतनाम की करेंसी है वियतनामी दोंग और वियतनाम के प्रधानमंत्री हैं मिन्ह चिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वन्यजीव दिवस 2023 यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2023 कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है डी 3 मार्च को। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। वन्यजीवों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 3 मार्च को वन्यजीव दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहला वन्यजीव दिवस 3 मार्च 2014 को मनाया गया था। इसकी थीम है partnership for wild life conservation. Next question है, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ए किंग फुल्टन। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। अब साथियों, बात हुई है हॉकी इंडिया की, तो भारत में हॉकी खेल को हॉकी इंडिया संस्था रेगुलेट करती है, जैसे बीसीसीआई क्रिकेट को रेगुलेट करती है। इसकी स्थापना हुई थी 2009 को और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसकी अध्यक्ष हैं दिलीप तिर्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the book of Bihari literature नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका राइट आंसर है सी अभय के। यह आप बुक की इमेज भी देख सकते हैं, तो यह इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है ए कर्नाटक। यह आप टीम की इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। कर्नाटक ने मेघालय को हराकर चौवन साल के अंतराल के बाद यह ट्रॉफी जीती है। आयोजन स्थल इसका था सऊदी अरब और इसका संस्करण था छिहत्तरवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है बी एस एस दुबे। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। सीजीए इसका फुल फॉर्म होता है controller general of accounts. S S Dubey अट्ठाईसवें लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए बने हैं, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, formula one race Bahrain grand Prix 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है ए मैक्स वेरस्टपेन, जो कि रेडबुल के रेसर हैं और नीदरलैंड से हैं। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट टूर्नामेंट ईरानी कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है डी शेष भारत ने। यह आप टीम की इमेज भी देख सकते हैं, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। शेष भारत ने मध्य प्रदेश को हराकर ईरानी कप 2023 का खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय अभिनेत्री को ऑस्कर समारोह 2023 में अवार्ड प्रोजेक्ट करने के लिए आमंत्रित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है डी दीपिका पादुकोण। यह आप दोनों की इमेज भी देख सकते हैं, तो यह इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है सी नेफ्यू रियो। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। Neiphiu Rio nationalist democratic progressive party के नेता हैं। नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी में 25 सीटें जीती हैं। अब साथियों बात हुई है नागालैंड की, तो नागालैंड की स्थापना हुई थी 1 दिसंबर उन्नीस में और इसकी राजधानी है कोहिमा और राज्यपाल हैं एल गणेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है सी 8 मार्च को, तो यह इसका राइट आंसर है। अब साथियों इसकी थीम है digital innovation and technology for gender equality. साथियों अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए और हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और हमसे जुड़ जाइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इसका राइट आंसर है सी केरल। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। केरल के त्रिशूर जिले में स्थित इरंजाद पिल्ली श्री कृष्ण मंदिर अनुष्ठानों के लिए यांत्रिक आजीवन हाथी का उपयोग करने वाला देश का पहला मंदिर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो इसका राइट आंसर है बी नई दिल्ली। डब्ल्यू एस डी एस का फुल फॉर्म होता है world sustainable development summit. Important points देख लेते हैं। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन ऊर्जा और संसाधन संस्थान का प्रमुख वार्षिक कार्यक्रम है। इसका बाईसवां संस्करण है और इसकी थीम है mainstreaming sustainable development and climate resilience for collective action. Next question है, दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज एमवी गंगा विलास ने किन दो स्थानों के बीच अपनी पहली यात्रा पूरी की है? तो इसका राइट आंसर है सी वाराणसी उत्तर प्रदेश और बोगीबील असम के बीच। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। एमवी गंगा विलास क्रूज ने दुनिया में सबसे लंबे जलमार्ग पर चलकर करीब 3200 किलोमीटर की लंबी यात्रा तय की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 2023 यानी वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे 2023 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है डी 1 मार्च। तो यह इसका राइट आंसर है। अब साथियों इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस नागरिक सुरक्षा के महत्व की ओर ध्यान आकर्षित करने के उद्देश्य से मनाया जाता है और इसकी थीम है uniting the world's leading industry specialist for the safety and security for future generation. यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य भेदभाव दिवस 2023 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है बी 1 मार्च। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। इस दिवस को महिलाओं और लड़कियों द्वारा भेदभाव और असामान्यताओं को चुनौती देने के लिए मनाया जाता है। पहला शून्य भेदभाव दिवस 2014 को मनाया गया था और इसकी थीम है save life discriminalize. Next question है, जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो इसका राइट आंसर है ए नई दिल्ली।
यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, जो कि विदेश मंत्री हैं, इनके द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला प्रीमियम लीग डब्ल्यूपीएल के पहले संस्करण की प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका राइट आंसर है सी टाटा। यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा की पहली महिला वैज्ञानिक प्रमुख कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर है सी निकोला फॉक्स। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। नासा, इसका फुल फॉर्म होता है National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना हुई थी 29 जुलाई 1958 में और इसका मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी में और इसके अध्यक्ष हैं विल नेल्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रायसीना डायलॉग 2023 के आठवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ करेंगे? तो इसका राइट आंसर है डी नई दिल्ली में। यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। विश्व हालात और चुनौतियों पर एक सार्थक चर्चा के उद्देश्य से रायसीना डायलॉग की शुरुआत की गई है। मुख्य अतिथि जियोर्जिया मेलोनी इटली की प्रधानमंत्री हैं जो। इसकी थीम है probation, uncertainty, turbulence, lighthouse in the tempest. Next question है, प्रेस सूचना ब्यूरो यानी पीबीआई के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है डी राजेश मल्होत्रा। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। पीबीआई तो इसका फुल फॉर्म होता है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो और इसकी स्थापना हुई थी 1919 में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिन्यू मैत्री अभ्यास भारत और किस देश के वायु सेना के बीच आयोजित हुआ है? तो इसका राइट आंसर है बी जापान। यह आप इमेज भी देख सकते हैं, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। शामिल सेना भारतीय वायुसेना और जापान की एयर सेल्फ डिफेंस फोर्स। आयोजन स्थल इसका है कोमात्सु, जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है बी
बोला टिनुबू।
यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा और इसकी मुद्रा है नाइजीरियार नायरा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड विधानसभा चुनाव में निर्वाचित होने वाली पहली महिला विधायक कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर है डी उपयुक्त दोनों। फर्स्ट है हैकानी जखालू और सेकंड है सुलहुनु ओनू क्रूज। यह आप दोनों की इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Business Standard banker of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है बी शशिधर जगदीशन। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। शशिधर जगदीशन HDFC बैंक के प्रबंध निदेशक यानी एमडी हैं और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मोटापा दिवस 2023 यानी वर्ल्ड ओबेसिटी डे 2023 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है ए 4 मार्च को। यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। इस वर्ष को मनाने का उद्देश्य वजन के कलंक की व्यापकता, गंभीरता और विविधता के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। इसकी थीम है changing perspectives, let's talk about obesity. यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला प्रीमियम लीग 2023 का पहला संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर है सी भारत। यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला बांस क्रैश बैरियर बाहुबली कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है सी महाराष्ट्र राजमार्ग। यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। महाराष्ट्र के चंद्रपुर और यवतमाल जिलों को जोड़ने वाले जलमार्ग पर दुनिया का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर स्थापित किया गया है। यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? तो इसका राइट आंसर है ए 108वां। यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, BBC Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है डी मीराबाई चानू ने। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। मीराबाई चानू लगातार दो बार यह पुरस्कार जीतने वाली पहली एथलीट बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है ये सान्यतन दास, जो कि पश्चिम बंगाल से हैं। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगातार दूसरी बार त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है बी माणिक साहा। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर है बी सालिजा धामी। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धूम्रपान निषेध दिवस 2023 यानी नो स्मोकिंग डे 2023 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है डी 8 मार्च। यह इसका राइट आंसर। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। हर साल मार्च के दूसरे बुधवार को धूम्रपान निषेध दिवस मनाया जाता है। इसकी थीम है stopping smoking improves your brain health. Next question है, आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है सी सिप्रा दास। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ने किस हवाई अड्डे को एशियाई प्रशांत क्षेत्र से सबसे अच्छे और स्वच्छ हवाई अड्डे के रूप में घोषित किया है? तो इसका राइट आंसर है सी इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि दिल्ली में है। यह इसकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतीश कौशिक का निधन हो गया है, यह कौन थे? तो इसका राइट आंसर है ए, वह एक दिग्गज अभिनेता और निर्देशक थे। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनाव अखंडता पर तीसरी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी कौन सा स्थान करेगा? तो इसका राइट आंसर है बी चुनाव आयोग। यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। इसकी थीम है inclusive elections and election integrity. इसका तीसरा संस्करण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा में सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए केंद्रीय सिंचाई और बिजली बोर्ड पुरस्कार 2022 से किस संस्थान को सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है A Bharat heavy electricals limited. यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है सी रामचंद्र पौडेल। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। साथियों, इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। नेपाल भारत का पड़ोसी देश है और एशिया महाद्वीप में स्थित है। नेपाल की राजधानी है काठमांडू और नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया और नेपाल के प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता से बदलकर कहाँ स्थानांतरित की जाएगी? तो इसका राइट आंसर है डी बोर्नियो। यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। इंडोनेशिया की करेंसी है इंडोनेशियाई रुपया और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर है ए डेविड एलन चिपरफील्ड ने। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। डेविड चिपरफील्ड यूनाइटेड किंगडम के रहने वाले हैं। प्रित्जकर वास्तुकला पुरस्कार एक अंतर्राष्ट्रीय वास्तुकला पुरस्कार है जो एक जीवित वास्तुकार या वास्तुकारों का सम्मान करने के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका राइट आंसर है सी कतर। यह आप इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। बात हुई है कतर की, तो कतर एशिया महाद्वीप में स्थित है। कतर की राजधानी है दोहा और कतर की करेंसी है कतरी रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व किडनी दिवस 2023 वर्ल्ड किडनी डे 2023 कब मनाया गया है? तो इसका राइट आंसर है बी 9 मार्च को। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। विश्व किडनी दिवस हर साल मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। इसकी थीम है kidney health for all, preparing for the unexpected, supporting the vulnerable. Next question है, भारतीय नौसेना ने सबसे बड़ा द्विवर्षीय समुद्री अभ्यास ट्रोफेक्स 2023 कहाँ आयोजित किया है? तो इसका राइट आंसर है सी हिंद महासागर में। यह आप इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं बिमस्टेक मंत्री स्तरीय बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो इसका राइट आंसर है बी बैंकॉक थाईलैंड में। तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। बिमस्टेक इसका फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic, June 1997 में, और इसका मुख्यालय है ढाका बांग्लादेश में, और सेक्रेटरी जनरल हैं तेनजिन लेकफिल, और इसके सात सदस्य देश हैं जिनके नाम हैं बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी लद्दाख की अरगी मोर्चे पर फील्ड वर्कशॉप को कमांड करने वाली भारतीय सेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर है सी कर्नल गीता राणा। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन के लगातार तीसरी बार राष्ट्रपति बनने वाले प्रथम व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर है जी जिनपिंग। यहाँ इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देख लेते हैं। चीन एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी है बीजिंग और चीन की करेंसी है रेन मिनबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने Manduka Upanishad the bridge to importance नामक पुस्तक का विमोचन किया है। इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका राइट आंसर है सी डॉक्टर कर्ण सिंह। यह इनकी इमेज भी दी गई है, तो यह इसका राइट आंसर है। साथियों, आपको कमेंट करके बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा, 50 आउट ऑफ 50 या 50 आउट ऑफ जो भी आपका स्कोर रहा हो। साथियों, आप अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करें। तो साथियों, अब टाइम है टेस्ट का, तो मैंने आपके लिए दो टेस्ट क्वेश्चन रखे हैं, तो इनका आंसर आपके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। यह है सशस्त्र सीमा बल एसएसबी की नई महानिदेशक कौन बनी है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। और नेक्स्ट है भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन बने हैं, तो इसका आंसर भी आपके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो साथियों, आप देख रहे थे आपका अपना ही यूट्यूब चैनल GK Area, और अगर आप इस वीडियो की डिटेल पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो वह आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए दे दूंगा। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन कर लीजिए ऑल पर प्रेस, जिससे कि हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें और आप हमारे वीडियो का लाभ ले सकें। तो, तो साथियों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।